Hello Virgo, welcome to love with universe. अगर आपकी राशि वर्गो है यानी कन्या राशि है तो चलिए देख लेते हैं APRIL मंथ में यानी APRIL 2023 में आपकी लाइफ में क्या-क्या होने वाला है। सो, ये रीडिंग जनरल है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, तो आप सभी से देख सकते हो। सन के ऊपर बेस्ड हो या फिर मून के ऊपर, अगर आप अपने दिल से मन से खुद को वर्गो मानते हैं यानी कन्या राशि के मानते हैं तो ये रीडिंग आपके लिए है। आपका एज कुछ भी हो, आप किसी भी धर्म या फिर जाति से बिलोंग करते हो, कोई समस्या नहीं है। आप इस रीडिंग को आराम से देख सकते हो। पॉजिटिव रहकर आपको रीडिंग को देखना है, फ्री माइंड होकर रीडिंग को देखना है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो यहाँ पर है द एम्परर, आपका फर्स्ट कार्ड आ गया है। Knight of cups, four of wands, okay, queen of coins, six of cups, page of wands. Okay, so bottom of the deck देख लेते हैं। यहाँ पर हैं एट ऑफ स्वर्ड्स। तो इस टाइम पर आपके लाइफ में कुछ टाइम के लिए ऐसा एक सिचुएशन क्रिएट होता हुआ दिख रहा है जहाँ पर आप थोड़े से टाइम के लिए हर्ट हो सकते हो, यानी आपका जो मन है वो थोड़ा सा टाइम के लिए दुख सकता है, पर इस चीज़ को आप शो नहीं करने वाले हो। यानी आपके मन में जो भी इस टाइम पर रहेगा वो आप बाहर शो नहीं करने वाले हो, जिसकी वजह से आप इस टाइम पर कुछ लोगों से कॉन्टैक्ट कट कर सकते हो या फिर घर से आप थोड़े से टाइम के लिए बाहर नहीं भी निकल सकते हो, ऐसा भी हो सकता है। तो इस टाइम पर आप थोड़े से टाइम के लिए आइसोलेशन में भी जा सकते हो और इस टाइम पर आपके लाइफ में कुछ छोटा-मोटा क्राइसिस भी आप फेस कर सकते हो। ओके, सो ये कुछ टाइम के लिए क्रिएट होने वाला है ये सिचुएशन, इसको लेकर घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो मुझे ओवरऑल रीडिंग बहुत ज़्यादा अच्छी दिख रही है। सो यहाँ पर कौन-कौन से राशि हैं मैं बता देती हूँ। यहाँ पर earth sign Taurus Virgo Capricorn है, water sign Cancer Scorpio Pisces है और air sign Gemini Libra Aquarius है, fire sign Aries Leo Sagittarius है। सो APRIL मंथ के 1 से 10 तारीख के बीच में आप देख सकते हो बहुत सारे ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल कार्ड्स आए हैं। यहाँ पर हैं द एम्परर। ओके, सो इस टाइम पर आपके कंधों पर कुछ रेस्पॉन्सिबिलिटीज आते हुए दिख रहे हैं। वो आपके करियर के साइड से भी हो सकता है, आपके लव लाइफ के साइड से भी हो सकता है, छोटा हो सकता है या फिर बड़ा कुछ हो सकता है, पर आपके कंधों पर कुछ रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ यहाँ पर मुझे दिख रहे हैं। कुछ पावर अथॉरिटी आप इस टाइम पर होल्ड करने वाले हो। इस टाइम पर आपके मन में कॉन्फिडेंस रहेगा, आपके मन में स्ट्रेंथ रहेगा, आप बोल्ड होकर कुछ एक्शन भी इस टाइम पर ले सकते हो। ओके, इस टाइम पर आप बहुत ज़्यादा सीरियस और स्ट्रेट फॉरवर्ड वे में काम करते हुए दिख रहे हो और आपके सभी काम इस टाइम पर सक्सेसफुल होते हुए भी दिख रहे हैं, पर थोड़ा सा एफर्ट इस टाइम पर आपको देना पड़ सकता है। और यहाँ पर है queen of coins. Okay, so definitely आपका जो भी एफर्ट है या फिर आप जो भी काम करने के लिए फोर्स लगाओगे वो काम एकदम से सक्सेसफुल होती हुई दिख रही हैं। इस टाइम पर आपको आपके काम से बहुत अच्छा रिवॉर्ड मिलता हुआ दिख रहा है, आपके काम से बहुत अच्छा रिजल्ट, बहुत अच्छा एक आउटकम निकल आता हुआ दिख रहा है और इस टाइम पर आपके पास एक अबंडेंस आती हुई दिख रही है, यानी आपका मेहनत का फल आपको मिलता हुआ दिख रहा है। आप जितना मेहनत इस टाइम पर करोगे उतना ही फल आपको इस टाइम पर दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपका मेहनत एकदम से बेकार जाने वाला है। ओके, सो ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप कितना ज़्यादा एफर्ट लगा रहे हो अपने लाइफ के पीछे। आप जो भी इस टाइम पर चाहते हो आप उसके ऊपर एकदम से शिद्दत से काम करते हुए दिख रहे हो और जिसका फल आपको यहाँ पर मिलता हुआ भी दिख रहा है। ओके, और इस टाइम पर आपके लाइफ में स्टेबिलिटी आती हुई दिख रही है मटेरियलिस्टिक वे में एंड बैलेंस भी क्रिएट होता हुआ दिख रहा है। ओके, और कॉन्फिडेंस की यहाँ पर कमी नहीं दिख रही है मुझे। और चलिए देख लेते हैं APRIL मंथ के 10 से 20 तारीख के अंदर आपके लाइफ में क्या होने वाला है। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो नाइट ऑफ कप्स है, तो एक ऑफ़र यहाँ पर आपके पास आती हुई दिख रही है मुझे, जो ऑफ़र शायद बहुत टाइम से आपके तरफ आने की कोशिश कर रहा है पर किसी भी वजह से हो सकता है आ, आ नहीं पा रहा था, कुछ ब्लॉकेजेस, कुछ प्रॉब्लम बार बार क्रिएट हो रहा था या फिर आप उस ऑफ़र तक, उस सिचुएशन तक नहीं पहुंच पा रहे थे। ओके, सो इस टाइम पर वो ऑफ़र फाइनली आपके पास आती हुई दिख रही है मुझे और बहुत ही ज़्यादा परमानेंसी के साथ आती हुई दिख रही है। ये ऑफ़र, ये अपॉर्चुनिटी, ये प्रपोजल आपके करियर के साइड से भी हो सकता है, पर यहाँ पर मैक्सिमम मुझे दिख रही है ये लव ऑफर होने वाला है, यानी कोई एक पर्सन इस टाइम पर आपको कुछ प्रपोजल दे सकता है या फिर आप इस टाइम पर किसी को कुछ प्रपोजल दे सकते हो। एक वाइस वर्सा एनर्जी यहाँ पर सिक्स ऑफ कप्स के थ्रू भी क्रिएट होती हुई दिख रही है मुझे। सो, कोई एक बचपन का फ्रेंड आपका हो सकता है जिसके तरफ से आपको इस टाइम पर कुछ रिसीव हो, या फिर आपके बहुत पुराने कोई फ्रेंड हो सकता है जिसके साथ शायद आपका उतना अच्छा दोस्ती नहीं था पर वो इंसान शायद आपको बहुत ज़्यादा पसंद करते थे या फिर उनके दिल में आपके लिए कुछ फीलिंग्स था पर आप नहीं जानते थे, तो ये सिचुएशन भी हो सकता है। ओके, तो उनके तरफ से इस टाइम पर आपके पास कोई ऑफ़र आ सकता है, ये शादी का प्रपोजल भी हो सकता है या फिर कोई बोल्ड स्ट्रॉन्ग लव ऑफर भी हो सकता है। ओके, सो कुछ भी हो सकता है आपके करियर के साइड से, आपके या फिर आपके लव लाइफ के साइड से कोई एक ऑफर अपॉर्चुनिटी की आ, बात यहाँ पर हो रही है। APRIL मंथ के 10 से 20 तारीख के अंदर कुछ ना कुछ ऑफर अपॉर्चुनिटी ज़रूर से ज़रूर मिलने वाला है। कुछ गिफ्ट्स भी आपको इस टाइम पर मिल सकते हैं, कुछ गुड न्यूज़ेस भी आपको इस टाइम पर रिसीव हो सकते हैं। और चलिए देख लेते हैं कि APRIL मंथ के 20 से 30 तारीख के अंदर क्या-क्या होने वाला है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो फोर ऑफ वन से। सो इस टाइम पर आपकी शादी तय हो सकती है। अगर आप बहुत टाइम से शादी के लिए रिश्ता ढूंढ रहे थे तो आपके पास एक बहुत अच्छा रिश्ता आता हुआ दिख रहा है और आपका शादी इस टाइम पर फिक्स होता हुआ दिख रहा है। अगर आपके लाइफ में शादी की कोई बात नहीं है, अगर आप ऑलरेडी एक मैरिड पर्सन हो तो डेफिनेटली टाइम पर आपके साथ आपकी पर्सन की बहुत अच्छी बनती हुई दिख रही है। आप दोनों के बीच में अगर कोई भी प्रॉब्लम था, कोई भी ब्लॉकेजेस था तो वो इस टाइम पर हटती हुई दिख रही है। आप दोनों के बीच में प्यार बढ़ता हुआ दिख रहा है। ओके, सो, कुछ एक्साइटेड आप अपने लव लाइफ में ज़रूर से ज़रूर देख पाओगे इस टाइम पर। कुछ अनएक्सपेक्टेड रोमांटिक सिचुएशन भी इस टाइम पर क्रिएट हो सकता है आपके लव लाइफ में ओके अगर आपके लाइफ में लव का कोई फंडा नहीं है तो इस टाइम पर आपके करियर के तरफ से भी आपको कुछ ऐसा मिलने वाला है अनएक्सपेक्टेड वे में ही, जो देखकर या फिर जिसको पाकर आप बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड होने वाले हो, एक्साइटेड होने वाले हो, आपका एनर्जी बहुत ज़्यादा हायर लेवल पर जाती हुई दिख रही है ओके सो बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पर है page of one. So definitely इस टाइम पर आप झूम उठते हुए दिख रहे हो। आप यहाँ पर भी देख सकते हो आपका ऑरा इस टाइम पर बहुत ज़्यादा हायर एनर्जी पर दिख रही है। आप इस टाइम पर एकदम से नाचते हुए फिर रहे हो। आप इस टाइम पर इतना ज़्यादा खुश हो जाओगे कि आपके सराउंडिंग्स के सभी पीपल्स को आप खुश कर दोगे ओके क्योंकि जो खुशी का एनर्जी होता है वो पॉजिटिव एनर्जी होता है और पॉजिटिव एनर्जी आप जितना ज़्यादा स्प्रेड आउट करोगे उतना ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी आपके तरफ अट्रैक्ट होगा ओके सो इस टाइम पर डेफिनेटली आपके लाइफ में कुछ unexpected situation, positive unexpected situation, खुशहाल सिचुएशन क्रिएट होता हुआ दिख रहा है मुझे, आपके करियर के साइड से भी, आपके लव लाइफ के साइड से भी ओके और इस टाइम पर आपके प्रमोशन हो सकता है अगर आप जॉब करते हो या फिर अगर आप बिजनेस करते हो तो वहाँ पर आप ग्रोथ ज़रूर देख पाओगे। और इस टाइम पर आपके घर में कुछ पूजा पाठ या फिर सेलिब्रेशन वाला कुछ मोमेंट यहाँ पर क्रिएट होती हुई दिख रही है ओके तो कुछ बहुत अच्छा होने वाला है APRIL मंथ के बीस से तीस तारीख के अंदर आपके लाइफ में ओके सो चलिए एक ओवरऑल कार्ड ले लेते हैं APRIL मंथ के लिए। मैंने आपको पहले ही बताया था, ओ वाओ, सो मैंने आपको पहले ही बताया था कि बॉटम ऑफ द डेक को देखकर घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपके जो कार्ड्स आए हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे आए हैं। सो यहाँ पर है द लवर्स। सो डेफिनेटली इस टाइम पर अगर आप सिंगल हो तो आपके लाइफ में लव की एंट्री होती हुई दिख रही है, यानी कोई एक पर्सन इस टाइम पर आपके लाइफ में एंटर कर सकता है। आ, हो सकता है वो पर्सन नोन हो, हो सकता है वो पर्सन अननोन हो, पर आपका डेस्टाइन पार्टनर मुझे ज़रूर दिख रही है, यानी भविष्य में जाकर आपके साथ इनकी शादी तय हो सकती है। या फिर अगर आप ऑलरेडी कोई एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप में हो या फिर शादीशुदा हो तो डेफिनेटली आप दोनों के बीच में जो भी प्यार का लेवल है वो इंक्रीज होने वाला है। एक स्पिरिचुअल अट्रैक्शन आप दोनों एक दूसरे की तरफ महसूस करोगे इस टाइम पर। आप दोनों एक दूसरे की बात बिना कहीं समझ जाओगे और कुछ रोमांटिक सिचुएशंस भी क्रिएट होते हुए दिख रहे हैं। लव इन दी एयर वाला सिचुएशन भी क्रिएट होता हुआ दिख रहा है ओके सो बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर जो लव वाइब्स हैं वो यहाँ पर बार बार मुझे मिल रहा है क्योंकि यहाँ पर आ, दो कार्ड्स ऑलरेडी लव से रिलेटेड आ गई हैं, sorry three cards okay so definitely आपके लव लाइफ में हीलिंग आता हुआ दिख रहा है मुझे ओके और देख लेते हैं APRIL मंथ में ओवरऑल आपको क्या मिलने वाला है। सो यहाँ पर है प्रोटेक्शन। सो इस टाइम पर कोई एक इंसान आपको प्रोटेक्ट करते हुए दिख रहे हैं। वो आपके फैमिली में से कोई हो सकता है, आपके दोस्तों में से कोई हो सकता है, आपके कोई नज़दीकी इंसान आपको इस टाइम पर प्रोटेक्ट करते हुए दिख रहे हैं। ओके, कुछ प्रॉब्लम में इस टाइम पर आप फंसने वाले हो, हो सकता है जैसे कि मैंने आपको बॉटम ऑफ द डेक से देखकर बताया, कुछ क्राइसिस इस टाइम पर आपके लाइफ में दिख रही हैं कुछ टाइम के लिए, तो उस सिचुएशन से वो इंसान आपको बाहर लेकर आ जाएंगे। ओके, और इसके साथ ही यहाँ पर मुझे दिख रही हैं डिवाइन आपके साथ हैं और आपके गार्डियन एंजल जो हैं वो भी इस टाइम पर आपको प्रोटेक्ट करने वाले हैं। सो आपको इस टाइम पर चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस इस टाइम पर अपने मन को साफ रखना है, डिवाइन को ग्रैटिट्यूड शो करना है और जो भी इंसान आपको हेल्प करेगा उनके सामने भी आपको नतमस्तक रहना है। सो डेफिनेटली आपके दिल में इस टाइम पर प्यार होना चाहिए, ट्रस्ट होना चाहिए। सॉफ्ट हार्टेड, काइंड हार्टेड अगर इस टाइम पर आप बनते हो तो आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो ये जो बिजली है यहाँ पर गिर रहा है, ओके, पर नहीं गिरेगा क्योंकि यहाँ पर इस पेड़ को डिवाइन प्रोटेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो पेड़ हैं ये सबको हेल्प करता है, छाँव देता है, फल देता है और रेस्ट करने के लिए जगह भी देता है। ओके, सो आपको इस टाइम पर इस पेड़ के जैसे ही बनना है, यानी एकदम से ओपन हार्टेड एक पर्सन बनना है। सो तभी जाकर डिवाइन आपको प्रोटेक्ट कर पाएंगे। ओके, सो बहुत ही ज़्यादा एक मेजर मैसेज यहाँ पर मुझे दिख रही है आपके लिए APRIL मंथ में। आ, सो चलिए, आपका APRIL मंथ ओवरऑल मुझे अच्छी दिख रही है, मेजर दिख रही है। So bye.